मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अधिक से अधिक मतों से, लगभग 20 से पच्चीस हज़ार मतों से यहाँ कांग्रेस को पिछले तीन चुनाव से हार रही है, लेकिन इस बार हम लगभग 20 से पच्चीस हज़ार मतों से यहाँ विजयी बनाएंगे।
अपने ही दल की नाराजगी कैसे दूर करेंगे? आज दरबार ने जो है बड़ी रैली करी है महू में जो है आपको लेकर,
देखिए, जब भी टिकट मिलता है किसी को तो उसके बाद नाराज़गी स्वाभाविक है और दरबार से चूंकि मेरी बात भी हुई और उन्होंने आश्वस्त किया था मुझे कि जब भी टिकट मिल जाएगा जिसको भी, मैं भी और आप भी, तो हम मिलकर के चुनाव लड़ेंगे और वो पंजे को भारी मतों से विजयी बनाएंगे कांग्रेस को।
वो निर्दलीय चुनाव लड़ने की बात।
देखिए, ये तो अपना फिर स्वतंत्र वो है, लेकिन मात्र संस्था कांग्रेस है और कांग्रेस से, पार्टी से बड़ा कोई व्यक्ति नहीं होता। और उनको लगभग पिछले पांच बार उनको प्रत्याशी यहाँ से बनाया गया, तीन बार वे लगातार हारे, तो उनको समझना चाहिए। पिछली बार जब उषा जी आई तो मात्र पंद्रह दिन में एकदम अननोन चेहरा थे और पंद्रह दिन में वो जीत करके चली गई। तो उस समय ये आक्रोश और ये सारे जनता और ये सब ये करने का मैं समझता हूँ इससे पार्टी ही कमज़ोर होगी। और हमारे वरिष्ठ नेता लोग kamal nath जी, दिग्विजय सिंह जी, सज्जन वर्मा जी, जीतू पटवारी जी को जो अपशब्द कार्यकर्ताओं द्वारा गालियां दी जा रही हैं, ये बहुत ही बहुत ही अशोभनीय है और इसके लिए निश्चित रूप से उनको क्षमा मांगनी चाहिए।
जिस तरह से मतलब हम ये कहें कि चुनाव में आपका टिकट होते ही वार शुरू हो गया, तो मानते हैं कि आपके अपने ही आपके वीडियो वायरल कर रहे हैं, एक आपका दो वीडियो वायरल हो रहे हैं उसको लेकर?
जी, वो देखिए क्या होता है, मेरा मतलब है वो ये वीडियो जो है किसी शादी में पाँच सात आठ वर्ष पहले के हैं, मेरा मतलब ये अभी क्यों ये वायरल किए गए, इसमें कहीं ना कहीं मेरी छवि खराब करने का प्रयास किया गया है। और महू के नागरिक सब मुझे जानते हैं, चालीस वर्षों से उनकी सेवा कर रहा हूँ निस्वार्थ, और वो इस बात को जानते हैं कि इस तरीके वायरल और ये गलत तरीके से किसी की उसको संदिग्ध करना ये कोई ठीक बात नहीं है। जनता सब जानती है और वो फैसला सत्रह नवंबर को चुनाव के अंदर कर देगी।
बिल्कुल, ये थे हमारे साथ जो कांग्रेस के प्रत्याशी, जिनका ये कहना है कि कांग्रेस के जो रूठे हैं उनको वो मना लेंगे। हालांकि जो है उन्होंने ये भी कहा कि जिस तरह से कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के, के खिलाफ अपशब्द कहे जा रहे हैं वो गलत है। और उनका कहना है कि दरबार चूंकि जो कांग्रेस के उम्मीदवार हुआ करते थे उनके पहले ही बात हो गई थी जिसे टिकट मिलेगा वो उसका साथ देंगे, लेकिन विरोध के बीच भी वो अपनी जीत का दावा कर रहे हैं। NDTV India Madhya Pradesh Chhattisgarh के लिए महू से मैं समीर खान।